Hello student, good morning all of you. Today I am going to teach you standard 3rd, Maths, Magic, Book 3, textbook in mathematics for class 3. तो यह आपको books purchase करनी है, तो chapter number one, where to look from, यानि कि कैसे देखा है आपने, देखने में वो कैसा है, कैसे दिखाई देता है, तो यह उसके बारे में, इस chapter से, तो मैं इस chapter I read to explain, our teacher told us to draw a picture of a car. तो एक student ने कहा है कि हमारे teacher ने हमें car draw करने के लिए कहा है, we all drew the car different, हम सब को different type की car draw करने, यानि कि अलग-अलग car draw करने के बोला है, next day, यानि कि उसके बाद, अगले दिन, when we showed our picture to each other, फिर क्या हुआ, कि हम सब ने, जो हमारे सबने जो picture बनाए थी वो दिखाई, शो की, we were very excited, हम सब लोग बहुत ही खुश थे, but unsure started laughing, लेकिन unsure है, वो क्या करता है, हसने लगता है, he was looking at दिरस drawing of a car, और वो दिरस की car, जो picture उसने draw की है, उसकी picture को देखके, वो क्या करता है, हसने लगता है दिरस के, तो देखो, यहाँ पर यह दिरस के ने card draw किया है, और यह अंशुल ने card draw की है, तो देखो, उसमें क्या difference है, अंशुल shade, अंशुल कहता है, it look like a small box, kept in a bigger one, तो अंशुल कहता है कि, तुमने तो एक बड़ा box के अंदर, तुमने एक छोटा box draw किया हुआ है, तो अंशुल show his drawing to दिरस, तो अंशुल है, वो क्या करता है, अपनी drawing है, वो दिरस को बताता है, दिखाता है, both of them drew the picture of the same car, लेकिन दोनों ने क्या करया है, कि same car draw किया है, but the drawing look different, लेकिन, car दोनों ने same ही draw किया है, लेकिन वो उसका look है, वो कैसे है, different type का है, यानि कि अलग-अलग है, तो दिरस से, he had looked at the card from the terrace, दिरस क्या कहता है, दिरस ने क्या कहा, कि मैंने तो ये picture terrace में से, यानि कि top, यानि कि terrace में से देखके उसको draw किया है, and do you think his funny drawing is right, तो तो तुम्हें क्या ये funny क्यों लग रहा है, ऐसे बोल रहा है, ये दिरस वो बोल रहा है कि मैंने तो terrace में से देखके ये draw किया, तो terrace में से यानि कि top view, यानि कि terrace में से आप देखोगे top view, ये इस तरह से card नजर आएगे, जो दिरस को दिखाए दिये है, वो उसने इस तरह से draw किये, और जो अंशूल है उसने किस तरह से draw देखा होगा, तो कि ये side view से देखा है, तो side view से उसको इस तरह से card दिखाए देती है, तो उसने एसी काड ड्रो की है Next यह Have you looked at things from different sides Do they look the same or difference तो आपको सोचना है कि कैसे यह difference type की है तो मैंने आपको बदाए कि यह side view से उसने ड्रो किया है और यह उसने top view से किया है Look at the feature ड्रो हीर यहाँ पी कुछ feature ड्रो किये हुआ है How does the table look from the side Which picture is from the top तो यहाँ पे एक table का picture ड्रो किया हुआ है आपको देखना है कि किस side से है तो हमें top side का जो picture से वो हमें देखना है तो देखो हम एक table लेंगे table का देखो इस side में से देखेगा तो यह इस तरह का look देखेगा हमें यहाँ हम top view से देखेंगे यानि कि उपर से देखेंगे तो यहाँ हमें rectangle shape का जो है table का view ऐसे हमें इसे table का look दिखाए देगा तो some picture I draw below imagine how these things will look if seen from the top तो यहाँ भी कुछ things यानि कि चीज़े हमें देखेंगे देगा हुई picture देगा हुई है तो उसकी top view हमें कैसे दिखाए देगी वो हमें तो देखो यह pressure cooker है यह slipper से यह pumpkin है और यह table से इसा will they look like this तो वो कैसे दिखाए देता है top view में तो देखो top view से यहाँ के उपर से हम देखेंगे pressure cooker को तो यह इस तरह से दिखाए देगा slipper को हम उपर से देखेंगे तो वो कुछ इस तरह से देखाए देगा फिर यह pumpkin ही उसको हम उपर से देखेंगे तो इस तरह का देखाए देखाए और यह table है यानि की cupboard है जो उसको हम उपर से देखेंगे यानि की top view से देखेंगे तो इसको हम इस तरह से देखाए देगा यह top view से हमें इस तरह से देखाए और side view से हम तो यह इस तरह से दिखेंगे, next phase पर है, practice time, a kid is peeping into a classroom, can you help her find out where the teacher is, तो देखो यहां पर एक केट है वो जाक रही है कि उसको हमें फाइंड आउट करना है कि टीचर्स कहां पर है तो देखो यह सारे टिया स्टूड़न्ट है और वो यहां पर जो है वो टीचर्स है तो वो टीचर्स को कहां पर है तो देखो यहां में यह दिखाए देती है यहां पर है यहां पर कुछ पिचर दिए गए हैं हमें फाइंड आउट करना यानि कि पता लगाना है कि यह किस तरफ के साइड यूँ है या टोप यूँ का है तो पहले देखो यहां पर है स्टेर केस किस तरफ का लूप है तो कि यह हम साइड से दिखेंगे तो यह इस तरह का हमें दिखेगा फिर यह है स्टेर केस तो यह किस तरह से दिखता है तो जब हम टोप पे खड़े होंगे यानि कि चेर के स्टेर केस के उपर हम जब सीडियों से देखेंगे तो यह एसा लुक के सा है तो ये भी हमें टेबल उपर से देखेंगे तो ये है टोप व्यू फिर चेर है तो चेर का लुक के सा है तो कि साइड व्यू है फिर है टोप व्यू ये पैंसिल का पैंसिल से हम इस तरह से देखेंगे तो ये हमें टोप व्यू दिखेंगी एसी देखेंगी ये यह बस की कौन सी साइड से तो कि यह साइड व्यू से हमें यह लूप दिखाए देगा सी क्वेशन है ड्रो टो फ्यू अफ फ्यू तिंग्स एंड आस्क यूर फ्रेंड्स एंड टू गेजिज वॉट दे आर तो यहां पे कुछ हमें टोप यू दिखाए यह से टोप यू से पिचर्स ड्रो करने है कुछ पिचर्स ड्रो करने है आपको अपने फ्रेंड्स से डिसकर्स करके फिर ड्रो करना है तो मैंने यहां पे ड्रो किया है पीलो बुक्स एंड बोक्स जो मुझे टोप यू से इस तर से दिखाई देती है नेक्स स्पेस पर है रंगोली तो रंगोली के यहां पर है have you ever made a रंगोली my friend मिनाक्षी make beautiful floor pattern क्या आपने कभी रंगोली बनाई है मेरी friend जो मिनाक्षी है वो बहुत अच्छी floor और पेटन बनाती है तो यह बोलता है लड़का और यह उसकी friends मिनाक्षी है I am मिनाक्षी I belong to Tamil Nadu we make रंगोली every morning and they are made by using doors तो वो क्या कहती कि मैं मिनाक्षी हूं मैं Tamil Nadu से बिलों करती हूं और हम हर सुबा रंगोली बनाते है और वो डोट को यूज करके वो रंगोली बनाते देखो यह मिनाक्षी ने कुछ वह ड्रो किया हुआ है डोट को मिला के तो यहां पर है you can also try and use the dots given below the make patterns two examples have been drawn here तो यहां पर दो एक्जाम्पल हमें दिया गया है डोट को मिला के तो देखो यहां भी cloud line है और यहां पर यह straight line है इसको मिला के यहां पर pattern दी गई हुई है तो आपको उस pattern को यहां पर यूज करके यहां पर भी draw कर सकते हैं और आपको कोई other point मिला के आपको आते हैं तो इस तरह से भी आप pictures draw कर सकते हैं यह आपने आपको करना है next यहां पर है make other patterns yourself तो यह सारी जो patterns है वो आपको अपने आप करना है तो मैंने आमें आपको यह दिखाते हूं copy this shape on the dot guide grid note that some lines in the shape are straight and some are not तो यहां पर कुछ line है straight है और कुछ line सम स्ट्रेट नहीं है यानि की slating है फिर है count line है तो यह picture देखके आपको यहां पर draw करनी है और फिर यहां पर आप कुछ भी design draw कर सकते हो देखो मैंने यहां पर draw किया है फिर यहां पर है shape shape बना के यह कौन से shape है वो आपको draw करना है next है यहां पर question 4 है on the boat grid given below and draw the following तो यहां पर एक a kite, leaf, flower, boat, star, report वो सारे picture यहां पर आपको draw करने हैं हमबग में कर सकते हैं तो आपको आपको झाल में अभिल कर स deployed कर सकते हैं को पो नहां बेगार ही素ब आपकोड़ में झाल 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 झाल